मैं इस्लामुद्दीन खान और आप देख रहे हैं Prahar Times. कोरोना वायरस की इस महामारी में लॉकडाउन में जहां हजारों मजदूर फंसे हुए हैं और ये मजदूर पैदल ही अपने गांव जा रहे हैं, तो वहीं कुछ मजदूर सरकार द्वारा बांटे जा रहे फॉर्म और मेडिकल कर सरकारी सुविधाओं से अपने घर जाना चाहते हैं। वहीं मुंब्रा कौसा में गांव जाने वाले मजदूर सभी अपने गांव जाने के लिए मुंब्रा पुलिस स्टेशन, राजन कीने की ऑफिस और एन सी पी के शमीम खान की ऑफिस और अन्य नगर सेवकों के ऑफिस के बाहर मजदूरों की लाइन आपको इसी तरह से दिखाई देगी। तस्वीरें देखें, ये मुंब्रा पुलिस स्टेशन की तस्वीरें हैं जहां सुबह से ही इस तरह से मजदूर फॉर्म जमा करने और अपना मेडिकल चेकअप करवा रहे हैं। हालांकि इसी बीच एक खबर सामने आई कि B U M S doctor की मेडिकल सर्टिफिकेट नहीं मानी जाएगी, जिसके बाद मजदूर काफ़ी परेशान थे। हालांकि ये खबर कल से सामने आ रही थी और वो मजदूर काफ़ी परेशान थे जो मजदूरों ने अपना मेडिकल B U M S doctor से कराया था, मगर ऐसा नहीं है। महाराष्ट्र मेडिकल एसोसिएशन में जो B U M S doctor register हैं उनके द्वारा जारी किए गए मेडिकल सर्टिफिकेट मान्य होंगे। ऐसी जानकारी मुंब्रा पुलिस स्टेशन के सीनियर इंस्पेक्टर कन्हैया थोरात ने दी है, हम आपको वो भी सुनाएंगे। साथ ही बड़ी संख्या में मजदूर मुंब्रा पुलिस स्टेशन के बाहर लाइन में लगकर फॉर्म जमा करवा रहे हैं और इनकी मेडिकल भी यहीं पर की जा रही है। डॉक्टरों ने क्या जानकारी दी है, मगर सबसे पहले हम B U M S doctor द्वारा जारी किए गए मेडिकल सर्टिफिकेट के बारे में मुंब्रा पुलिस स्टेशन के सीनियर इंस्पेक्टर कन्हैया थोरात ने क्या जानकारी दी है वो सुनाते हैं।
सर, बी यू एम एस डॉक्टर का जो चल रहा था कि इनकी सर्टिफिकेट नहीं चलेगी, तो क्या ये सर्टिफिकेट अगर बी यू एम एस डॉक्टर देते हैं तो ये मान्यता होगी इसकी?
देखिए, जो मेडिकल रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर्स है उनका मेडिकल सर्टिफिकेट चलेगा। जो कंफ्यूजन था वो क्लियर हो गया है। जो रजिस्टर्ड डॉक्टर है महाराष्ट्र काउंसिल मेडिकल के यहाँ जो डॉक्टर रजिस्टर्ड है उनका मेडिकल सर्टिफिकेट चलेगा।
डॉक्टर साहब, आप अपना नाम बताइए और आपकी ड्यूटी।
मेरा नाम डॉक्टर शावेज़ अहमद सिद्दीकी है। मैं बी यू एम एस डॉक्टर हूँ। I am doing practice in Sanjay Nagar near Raj Medical Store past ten years back.
Sir, आप लोग यहाँ मुंब्रा पुलिस स्टेशन में जो गांव जाने के लिए मजदूर आ रहे हैं उनका मेडिकल चेकअप कर रहे हैं, तो क्या इन मजदूरों में कुछ ऐसे लोग पाए गए कि जिनको सर्दी बुखार कुछ दिनों से अगर इसकी शिकायत थी, ऐसा कुछ मिला क्या इन मजदूरों में?
जी। नहीं, अभी तक हम जो आफ्टरनून से जब से हम यहाँ पर ओ पी डी कर रहे हैं, जो पेशेंट्स को हम लोग देख रहे हैं, हमारी डॉक्टर्स की टीम मुंब्रा कौसा की यहाँ पर मौजूद है।
और हम लोग जो भी पेशेंट्स देख रहे हैं उसमें हम लोगों को ऐसे कोई भी सिम्टम्स अभी नहीं मिल रहे हैं कि वो लॉन्ग टाइम से फीवर या कफ कोल्ड या थ्रोट इन्फेक्शन से कोई भी सफ़र कर रहा हो। इन केस अगर हमको कोई पेशेंट्स ऐसे मिलते भी हैं कि फीवर की हिस्ट्री लॉन्ग टाइम से है या कफ कोल्ड है, ज़रा से भी सस्पेक्ट लगता है, तो हम उसको फ़ौरन टी एम सी की हमारी जो फीवर ओ पी डीज़ मुंब्रा के में चल रही है उसको हम फ़ौरन वहाँ पर भेजते हैं कि वहाँ जाके उसको प्रॉपर एग्जामिन हो सके और कोविड के टेस्ट वहाँ पर भी हो सके। बाकी हमको फर्दर जो नॉर्मल पेशेंट्स के फिटनेस देने होते हैं वो ना फीवर है पेशेंट्स को ना कफ कोल्ड है, उनको ही हम जो है यहाँ फिटनेस दे रहे हैं कि वो जाने की कंडीशंस में हैं।
वहीं इसी तरह से एन सी पी के कलवा मुंब्रा अध्यक्ष शमीम खान के कार्यालय पर भी मजदूरों का फॉर्म जमा किया जा रहा है और उनका मेडिकल चेकअप भी किया जा रहा है। बड़ी संख्या में एन सी पी कार्यालय पर भी ये मजदूर पहुंच रहे हैं और शमीम खान ने फोन लाइन पर क्या जानकारी दी है, सुनिए।
जी इस्लामुद्दीन भाई, हमारे राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के विधानसभा की ऑफिस पे हमने कल से ही फॉर्म भराने का काम चालू किया है, यानी परसों जमा कीजिएगा। दो दिन से हमारा काम स्टार्ट है। यहाँ पे डॉक्टर्स की पूरी टीम बैठती है, डॉक्टर मैनुद्दीन दाऊद साहब, डॉक्टर शाह आलम साहब, डॉक्टर दाऊद साहब, डॉक्टर खतीब साहब, ऐसे और भी मेरे कुछ डॉक्टर दोस्त, डॉक्टर मुमताज शाह, ये लोग वहाँ पे बैठते हैं। इनका वक्त है सुबह साढ़े बारह बजे से लेकर के शाम में पाँच बजे तक, और फिर रात का वक्त हमने तय किया है शाम में आठ बजे से लेकर रात में ग्यारह बजे तक। इसमें हमारे साथी वो लोग जो इस काम को पूरा अंजाम दे रहे हैं आज की इस हालात में, उसमें शोएब खान, मुन्ना चौकले, डॉक्टर शाह, पूजा, सम्राट, अपना उसके अलावा बबलू शिन्ना, महफूज शेख मामा, रफ़ीक शेख, रफ़ी मुल्ला, आबिद, ऐसे मेरे बहुत सारे साथी इस काम को पूरा अंजाम दे रहे हैं। प्रभु, और उसके लिए कुछ डॉक्यूमेंटेशन की ज़रूरत पड़ती है, तो वो क्या क्या भी लगेगा हम बताना चाहेंगे आपके माध्यम से। तो अगर किसी के पास आधार कार्ड है तो वो आधार कार्ड ले ले, अगर आधार कार्ड नहीं है तो पैन कार्ड ले ले, अगर पैन कार्ड भी नहीं है तो फिर वो बैंक का पासबुक ले ले और ये वेरीफाई करा ले बैंक के मैनेजर से। और इसमें से तीनों में से कोई एक डॉक्यूमेंट चाहिए हमको, वो हमारे दफ्तर पे आकर के फॉर्म भरे। जो भी मजदूर, लेबर, बहुत सारे लोग यू पी, बिहार और अदर स्टेट से आए हैं, शादी ब्याह में आए थे, कहीं ना कहीं ट्रीटमेंट कराने आए थे, ऐसे लोगों के लिए जो ये फैसिलिटीज दी जा रही है, मैं यानी ट्रेन की, बस की, गाड़ियों की, मैं इसके लिए मुबारकबाद पेश करूंगा हमारे सी एम उद्धव ठाकरे साहब को और मेरे मिनिस्टर डॉक्टर जितेंद्र आव्हाड साहब को, क्योंकि जब वो हॉस्पिटलाइज नहीं हुए थे, एडमिट नहीं हुए थे, उनकी तबीयत ठीक थी, तो इस बारे में उन्होंने देखा था कि मजदूर तबके के लोग, आप ही ने Prahar Times के माध्यम से न्यूज चलाई थी रशीद कंपाउंड की, कि वहाँ मजदूर कितने परेशान थे।
उन चीज़ों को देखते हुए उन्होंने कलेक्टर साहब से बात की थी और कलेक्टर और सी एम साहब से बात की थी। उसके बाद आज जाकर के इस काम में इम्प्रूवमेंट हुआ है। और आज लोग यहाँ तक कि हम बताएं अगर आपके माध्यम से, तो परसों भी एक ट्रेन गोरखपुर के लिए गई है, कल एक ट्रेन राजस्थान के लिए गई है, उसमें भी हमने कई सारे लोगों को भेजा है।
तो सुना आपने कि शमीम खान ने क्या जानकारी दी है और इस लॉकडाउन में फंसे हुए मजदूर काफ़ी परेशान है, वो अपने घर जाना चाहते हैं, इसीलिए कड़ी धूप में भी वो लाइन में खड़े होकर अपने फॉर्म जमा करा रहे हैं, अपना मेडिकल करवा रहे हैं ताकि वो अपने घर पहुंच सके। तो तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए Prahar Times.
ताज़ा तरीन खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। अगर आप फेसबुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।